Hello everyone, let us solve today's daily challenge, that is number of students unable to eat. तो देखते हैं इस क्वेश्चन में हमें क्या दिया है। Although the, uh, problem statement seems quite large, but, uh, it's an easy question, right? So let us see. Uh, यहाँ पे हमको बोला गया है कि एक स्कूल कैफेटेरिया है, ठीक है, वहाँ पर दो टाइप के सैंडविच मिलते हैं, एक सर्कुलर और एक स्क्वायर। और यहाँ पे बोला है कि हम ये सर्कुलर सैंडविच को जीरो से डिनोट कर रहे हैं और स्क्वायर सैंडविच को वन से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख देती हूँ circular sandwich denoted by zero, square sandwich is denoted by one. Alright, now जितने भी बच्चे हैं वो एक क्यू में खड़े हुए हैं और हर बच्चे का एक प्रेफरेंस है, ठीक है, या तो उन्हें स्क्वायर चाहिए या तो उन्हें सर्कुलर चाहिए, और बड़े ज़िद्दी टाइप के बच्चे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते प्रॉब्लम स्टेटमेंट। अब आ, हमें बोल रहे हैं कि number of sandwiches in the cafeteria is equal to the number of student, ठीक है। सैंडविच सारे नंबर ऑफ स्टूडेंट के बराबर होंगे और जितने सैंडविच हैं वो एक स्टैक के अंदर रखे हैं, ठीक है, टॉप से हटाएंगे और फिर देते जाएंगे बच्चों को। हर स्टेप पे क्या हो रहा है कि अगर जो स्टूडेंट है वो फ्रंट ऑफ द क्यू में जो भी स्टूडेंट खड़ा है उसका प्रेफरेंस है वो सैंडविच जो कि टॉप पे ही रखा है, तो उसको वो सैंडविच दे देंगे, ठीक है। मतलब जैसे मान लो ऐसे करके वो सैंडविच रखे हुए हैं, ठीक है। अब टॉप पे जो सैंडविच रखा है, ठीक है, या तो सर्कुलर स्क्वायर होगा, तो मान लो उस बच्चे को वही वाला चाहिए था जो टॉप पर है, तो उसको वो सैंडविच देंगे और हो गया काम, ठीक है। अब मान लो ऐसा नहीं होता है कि जो बच्चा खड़ा है वो कह रहा है कि मुझे स्क्वायर चाहिए, बट यहाँ पर रखा है सर्कुलर सैंडविच, तो क्या करेंगे, इस बच्चे को उठा के बोलेंगे कि जाओ लाइन के एंड में लग जाओ जाके, ठीक है, क्यू के एंड में चले जाओ, राइट। तो leave it and go to the queue's end. Now this continues until none of the queue students want to take the top sandwich and thus are unable to eat. ठीक है, अब ये कब तब तक कंटिन्यू होता रहेगा जब तक कि ऐसा केस ना आ जाए कि जो टॉप सैंडविच है, ठीक है, और जो बच्चे हैं उस क्यू में किसी भी एक बच्चे की अब वो प्रेफरेंस बची ही नहीं जो टॉप सैंडविच है, ठीक है। तो इसका मतलब अब हम बच्चों को सैंडविच दे ही नहीं सकते, क्योंकि हमें क्या करना है, सैंडविच में हमें स्टैक से टॉप से ही हटाना है। ऐसा नहीं हो सकता कि ये ऐसे इधर दो तीन करके रखे, इधर से एक और निकाला और फिर उसको दे दिया, नहीं, यहाँ पे जो सैंडविच टॉप पे रखा है पहले वही दिया जाएगा। अब ऐसा हो सकता है कि मान लो तुम्हारी एरे ऐसे बन गई, तुम्हारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं कि उनको आप सिर्फ सर्कुलर ही चाहिए, जितने स्टूडेंट खड़े सबको सर्कुलर चाहिए, बट टॉप पे स्क्वायर रखा था। तो बेसिकली अब कोई भी बच्चे को सैंडविच नहीं मिलेगा, सारे बच्चे भूखे रह जाएंगे, right. That is the question, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहे हैं कि दो इंटीजर एरे हैं, स्टूडेंट्स और सैंडविच। तो स्टूडेंट्स क्यू वाले ही हैं कि स्टूडेंट्स क्यू में खड़े हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमको बोला स्टूडेंट्स क्यू में खड़े हैं, तो स्टूडेंट्स जे की प्रेफरेंस जेथ स्टूडेंट इसमें एरे में दी हुई है, और जो सैंडविच रखे हैं, ठीक है, और हम बोल रहे हैं कि जो I is equal to zero है, नहीं ये सैंडविच एरे है और I is equal to zero यही टॉप ऑफ द स्टैक है, तो कुछ हम ऐसे कंसिडर करेंगे one zero one zero. So this is how this sandwich is like this array is representing this stack, right. और बाकी स्टूडेंट्स दिए इनके प्रेफरेंस यहाँ पर लिखे हुए हैं।
ऑलराइट, अब देखते हैं कि let us do a run on this test case कि इन बच्चों को कैसे सैंडविच मिल रहा होगा और कितने बच्चे यहाँ बच जाएंगे, ठीक है। अब देखो ये आया पहला बच्चा, ठीक है, इसको चाहिए, कह रहा है मुझे स्क्वायर चाहिए और टॉप पे क्या रखा है, सर्कुलर। तो बोला बच्चे तुम जाओ और फिर बाहर खड़े हो जाओ क्यू में, लास्ट में लगो जाके। तो अब क्यू क्या बन गई, वन जीरो जीरो वन। अब अगला बच्चा आया, अगला बच्चा वन, फिर से उसको क्या चाहिए था, स्क्वायर चाहिए था, पर टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, जीरो, दैट मीन सर्कुलर, तो ये नहीं ले सकता, तो इसको भी बोला जाओ तुम लास्ट में लग जाओ, तो उसको लास्ट में लगा दिया। अब हम यहाँ पर आए इस वाले पे, ठीक है, तो ये बच्चे का प्रेफरेंस ही जीरो है, दैट मीन सर्कुलर सैंडविच चाहिए और सर्कुलर ही टॉप पे है, तो ये इस बच्चे को दे दिया और इस बच्चे का काम हो गया ख़त्म। अब आए इस बच्चे पे, अब देखो टॉप द स्टैक है एक स्क्वायर सैंडविच, राइट, और इस बच्चे को चाहिए सर्कुलर, तो सर्कुलर तो है नहीं, तो इस बच्चे से बोला जाओ तुम लाइन में बाद में लग जाओ। अब ये वाला बच्चा पहले आ गया, राइट, ये बच्चा है और इसकी प्रेफरेंस के हिसाब से इसको सैंडविच मिल जाएगा स्क्वायर वाला, तो ये सैंडविच इसको दे दिया, ठीक है, ये सैंडविच इस बच्चे को हमने दे दिया। ठीक है, अब हम आगे आए, इस बच्चे पे आए, इसको कौन सा चाहिए, स्क्वायर चाहिए, top of the stack is circular, तो हमने कहा तुम जाओ हटो यहाँ से और लास्ट में लग जाओ। अब ये वाला बच्चा आया और top of the stack is zero, तो ये वाला सैंडविच बोला तुम ले लो, ठीक है। अब इस बच्चे पे आए, इस बच्चे को क्या चाहिए था, स्क्वायर चाहिए था और top the stack is also square, तो इस बच्चे को ये वाला सैंडविच दिया। अब नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे कोई भी बच्चा भूखा नहीं बचा, तो वी कैन रिटर्न जीरो, ठीक है। Now let us see the second test case of this question. Second test case में क्या है, हियर इट इज, ठीक है। यहाँ पे ये स्टूडेंट्स दिए हुए हैं, ये सैंडविच दिए हुए हैं, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करेंगे पहले स्टूडेंट से। अब देखो पहले ही स्टूडेंट को स्क्वायर चाहिए था, square top of the stack पे है, तो इसको दे दिया और बोला जाओ। अब दूसरे बच्चे पे आए, इस बच्चे पे आए और यहाँ पे टॉप क्या है, जीरो है, तो हमने क्या कहा कि भाई तुम जाओ हटो यहाँ से, लाइन में पीछे लग जाओ, उसको लाइन में पीछे खड़ा कर दिया। अब इस बच्चे पे आए, इसको भी चाहिए था स्क्वायर, तो स्क्वायर तो नहीं है टॉप पे, तो इसको बोला जाओ पीछे लग जाओ, तो पीछे लग गया लाइन में। अब आए जीरो, अब इसको कौन सा चाहिए था, सर्कुलर चाहिए था, तो इसको सर्कुलर सैंडविच दे दिया। अब इस बच्चे पे आए और top the stack is now this, ठीक है, इस बच्चे को भी जीरो ही चाहिए, इसके प्रेफरेंस के हिसाब से हमने इसको भी सैंडविच दे दिया, ठीक है। अब हम आए इस वाले बच्चे पे, ठीक है, और टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, जीरो, तो अब मैं क्या कहूँगी, ऐसा करो बच्चे तुम जाओ और लास्ट में लग जाओ जाके क्योंकि, ठीक है, इसको यहाँ भेज दिया। अब आए इस बच्चे पे, ठीक है, अब तुम ये देख सकते हो कि टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, जीरो, राइट, दैट इज एक सर्कुलर सैंडविच। और यहाँ अब जो हमारी क्यू है, यहाँ पे यू कैन सी कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो सर्कुलर सैंडविच चाहता है, किसी बच्चे की प्रेफरेंस नहीं है। दैट मीन्स मैं इनको पीछे खड़ी करती रहूँगी, करती रहूँगी, करती रहूँगी, बट क्या होगा, ये बच्चे खड़े ही रहते रहेंगे पीछे, but they will get start, इनको खाना तो नहीं मिलने वाला, क्योंकि टॉप ऑफ द स्टैक तो जीरो है, right, a circular sandwich, and none of the students preference is now a circular sandwich. That means ये तीन बच्चों को नहीं मिलने वाला और ये तीन बच्चे रह जाएंगे remaining, and thus we can return three, ये बच्चे भूखे रह गए।
Alright, so this is the question. So I hope question का मतलब अब क्लियर हो गया होगा, ठीक है ठीक है। अब let us go ahead and see कि इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसे करेंगे, राइट। ओके, यहाँ पे सिर्फ एक ही चीज़ ऑब्जर्व करनी थी कि देखो इट इज़ ट्रू कि हमें ऑर्डर में जाना है, बट ऑर्डर में हमें किस एरे में जाना है, सैंडविचेस एरे में। सैंडविचेस का ऑर्डर हम चेंज नहीं कर सकते, बट स्टूडेंट्स का ऑर्डर वी कैन चेंज। सिर्फ इतने ऑब्जर्वेशन से you can easily solve this question. But if you want to solve it using brute force, easy question है तो brute force solution will also get accepted. But brute force में यही है कि how will you check, right? But हाँ, यू कैन सिंपली सी कि एरे में रिमेनिंग क्या है और टॉप ऑफ द क्या है, एक भी नहीं मिलता है तो दैट मीन्स टर्न जितने भी बच्चे बचे, ठीक है। That is the brute force solution, that will also get accepted, but we will discuss the optimal solution here. तो this observation that I just stated कि अगर तुम देखो कि हमें ऑर्डर में किस एरे में चलना है, तो ऑर्डर में हमें सिर्फ सैंडविचेस एरे में चलना है, क्योंकि इसका ऑर्डर हम चेंज नहीं कर सकते। But if you talk about students array then definitely you can change the order, ठीक है, you can change the order. So what we can do is we can count the students who want the circular sandwich, we can count, count those students. Also we can count the students which want the square sandwich, right? अब मैं क्या करूँगी, इस सैंडविच एरे में आइटरेट करूँगी, ठीक है। अब जैसे मेरे को टॉप द स्टैक में मिला वन, एक स्क्वायर सैंडविच, तो मैं देखूँगी क्या किसी बच्चे को स्क्वायर सैंडविच चाहिए, तो मैं उसको दे दूँगी, और स्क्वायर सैंडविच जिन बच्चों को चाहिए उनका काउंट मैं डिक्रीज कर दूँगी। अब यू विल से कि यहाँ पे भी तो ऑर्डर मेंटेन करना था, बट ऑर्डर मेंटेन करने की बात ही नहीं है ना। अब मान लो जैसे अगर यहाँ पे यही केस लेते हैं कि यहाँ पे वन था, यहाँ पे वन वाले को दे दिया, अब यहाँ पे जब वन आया दूसरा ज़ीरो था, राइट। तो अगर मुझे पता है कि मेरी एरे में एक ज़ीरो है, राइट, एक बच्चा है अभी भी जिसको सर्कुलर सैंडविच चाहिए, तो मैं क्या करूँगी, ये हटाती जाऊँगी, ये हटाती जाऊँगी, तो मैं इन बच्चों को कितनी भी बार एंड ऑफ द क्यू में तो लगा ही सकती हूँ, राइट, भेज सकती हूँ लास्ट में। सो दैट मीन्स मुझे सिर्फ काउंट की ज़रूरत है, मुझे सिर्फ इतना पता होना चाहिए क्या किसी बच्चे को सर्कुलर सैंडविच चाहिए, राइट। अगर चाहिए तो definitely I can give them, right, क्योंकि इसमें ऑर्डर ज़रूरी नहीं हो रहा है, राइट। ऑर्डर इसलिए ज़रूरी नहीं हो रहा है क्योंकि ऑर्डर मैं अपने हिसाब से बना सकती हूँ। मुझे जब चाहिए कि यहाँ पे ज़ीरो प्रेफरेंस वाला बच्चा हो, मैं पीछे खड़ी करती जाऊँगी जितने आगे बच्चे लगे हैं, और फिर मैं ज़ीरो पे पहुँच जाऊँगी, राइट। सो बेसिकली यहाँ पे the only thing that matters is the count of the students, ठीक है। अब क्वेश्चन में भी इट वाज क्लियरली मेंशन्ड कि if let's say none of the student, right, if this continues until none of the queue student want to take the top sandwich, then they will be unable to eat the sandwich, right, of their preference. तो ये क्वेश्चन में भी मेंशन्ड है, राइट। तो I hope now it is clear. तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, हम देख लेंगे कि सर्कुलर सैंडविच कितने बच्चों को चाहिए, स्क्वायर सैंडविच कितने, फिर हम आएंगे और सैंडविचेस एरे में आइटरेट करेंगे। अब दिक्कत कब होगी, using the second case it was clear कि लास्ट में क्या बचे, ये तीन बच्चे बचे जिन्हें क्या चाहिए था, एक स्क्वायर सैंडविच चाहिए था, but top of the stack क्या था, zero, right, which is a circular sandwich. तो अब मैं कुछ कर लूँ, मैं मेरे पास है ही नहीं बच्चे जिनको सर्कुलर सैंडविच चाहिए, तो मैं इन बच्चों को कैसे भी अरेंज कर लूँ, मैं इनको नहीं दे सकती ये वाला सैंडविच। दैट मीन्स कि यहीं पे मैं आइटरेशन रोक दूँगी, राइट। सो यहाँ पे सिर्फ दो केस बनेंगे कि जब टॉप ऑफ द स्टैक यानी सैंडविच का जो भी टॉप एलिमेंट आ रहा है, जिस भी करंट एलिमेंट पे मैं हूँ, अगर वो एलिमेंट जो भी है, जैसे वन है स्क्वायर सैंडविच है, तो मैं देख लूँगी क्या किसी बच्चे को स्क्वायर सैंडविच चाहिए, चाहिए तो मैं काउंट डिक्रीज कर दूंगी। और मान लो अगर स्क्वायर सैंडविच वाले बच्चे हो गए जीरो और टॉप ऑफ द स्टैक क्या है, स्क्वायर सैंडविच, तो नो मैटर मैं जो कुछ कर लूँ मैं बच्चों को सैंडविच नहीं दे पाऊंगी, और जितने बच्चे अब बच गए हैं, राइट, उनको वो भूखे मर जाएंगे, ठीक है, वो भूखे रह जाएंगे। सो दैट मीन्स वहाँ पे मैं अपना आइटरेशन रोक सकती हूँ, वहाँ पे जितने रिमेनिंग स्टूडेंट्स हैं उनका काउंट मैं रिटर्न कर दूंगी। तो मैं यहाँ क्या करूँगी, तीन वेरिएबल लूँगी, एक तो सर्कुलर सैंडविच, तो मैं कैलकुलेट करूँगी कितने बच्चे हैं, ठीक है। So let us do a dry run here only. तो I take three variables, right, circular sandwich वाले बच्चे, सर्कुलर सैंडविच वाले बच्चे, तो अभी काउंट कर लेते कितने हैं, अम, दो बच्चे हैं, ठीक है। और स्क्वायर सैंडविच वाले बच्चे कितने हैं, स्क्वायर सैंडविच वाले बच्चे हैं चार, ठीक है। और हमको कैलकुलेट करना है टोटल बच्चे कितने, तो टोटल बच्चे कितने हैं, अ, दो प्लस चार दैट इज सिक्स, राइट। तो total students are how many, six, ठीक है। अब सैंडविच एरे में हम आइटरेट करेंगे आफ्टर मेकिंग दिस काउंट। तो पहले एलिमेंट पे आते हैं, तो हमें क्या चाहिए, one, one means square sandwich. तो क्या स्क्वायर सैंडविच वाले बच्चे हैं, क्या कोई बच्चा है जिसको स्क्वायर सैंडविच चाहिए, तो हाँ चार बच्चे हैं, तो क्या करेंगे, इसका काउंट डिक्रीज कर देंगे थ्री, और फिर सैंडविच वाली एरे में आगे बढ़ गए। अब इस पे आए जीरो पे, तो हमें क्या चाहिए, सर्कुलर सैंडविच। टोटल को भी हम डिक्रीज कर देंगे फाइव, क्योंकि एक बच्चे को हमें हमने दे दिया, राइट। अब हम आए जीरो पे सर्कुलर सैंडविच, तो मुझे देखना है क्या सर्कुलर सैंडविच प्रेफरेंस है किसी भी बच्चे की, तो हाँ दो बच्चों की है, तो इसको हम आराम से डिक्रीमेंट कर सकते हैं, बना गया। हम आगे बढ़े तो अभी फिर से सर्कुलर सैंडविच चाहिए, टोटल को भी हम यहाँ पे डिक्रीज करेंगे, ठीक है, फोर। अब जीरो पे आए, जीरो मतलब सर्कुलर सैंडविच, तो एक बच्चा है अभी जिसको चाहिए, तो अब सर्कुलर सैंडविच वाले बच्चे हो गए जीरो, ठीक है, और ये तो मैंने कंज्यूम कर लिया, और यहाँ पे टोटल बच्चे बचे तीन। अब मैं आई यहाँ जीरो पे, ठीक है, जीरो मतलब क्या, सर्कुलर सैंडविच। अब मैं जाके देख रही हूँ भाई सर्कुलर सैंडविच वाले बच्चे तो है ही नहीं, मतलब अब एरे में सिर्फ स्क्वायर सैंडविच वाले बच्चे बचे हैं, ठीक है। दैट मीन्स जितने भी बच्चे अब रिमेनिंग है, these are the students, right, total students, जो कि अब थ्री है, ये तीन बच्चों को अभी भी सैंडविच नहीं मिला। So from here I can simply return this three. Similarly मान लो ऐसा सिनेरियो होता कि सर्कुलर सैंडविच वाले बच्चे, ये जीरो होता और ये जीरो होता, ठीक है, उस केस में क्या होता, हम यहाँ इस वन पे आके अटक जाते हैं, इस वन पे भी नहीं, अम, We might have consumed it by then, क्योंकि जिस हिसाब से यहाँ पे खड़े हैं ये सब, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पे भी वन वन से अगर मैं रिप्लेस कर देती तो एक टाइम ऐसा आ सकता था कि भाई सर्कुलर सैंडविच वाले बच्चे बच रहे हैं, but top of the stack है स्क्वायर सैंडविच, और स्क्वायर सैंडविच वाले बच्चे हो गए जीरो। दैट मीन्स जितना भी टोटल रिमेनिंग है अब उसको हम रिटर्न कर सकते हैं। तो सिर्फ ये दो कंडीशंस में हमें रिटर्न करना है। तो I hope now the approach is also clear, ठीक है। तो let us now go ahead and quickly see the code for this. Here's the code. तो यहाँ पे देखो हम क्या कर रहे हैं, हमने लिया स्टूडेंट्स का साइज, तो स्टूडेंट्स का काउंट लिया हमने यहाँ पे। Then we are taking the number of circular students here, number of square sandwich जिनकी प्रेफरेंस है वो स्टूडेंट्स हियर। यहाँ पे हम काउंट कर रहे हैं कि सर्कुलर सैंडविच कितने बच्चे को चाहिए, स्क्वायर सैंडविच कितने बच्चों को चाहिए। अब मुझे दोनों वेरिएबल्स मिल गए। अब मैं क्या करूँगी, सैंडविचेस आ रहे मैं आइटरेट करूँगी, ठीक है। अब मैं देखूंगी सैंडविचेस ऑफ आई अगर zero, that means circular sandwich चाहिए। और मैं देखूंगी क्या सर्कुलर सैंडविच किसी बच्चे को चाहिए, उस किसी बच्चे का प्रेफरेंस है तो है, तो मैं उसको कर दूंगी माइनस माइनस और स्टूडेंट्स का भी काउंट डिक्रीज कर दूंगी। मान लो अगर नहीं है, सर्कुलर सैंडविच वाले बच्चे हो गए जीरो और top of the stack zero, that means अब मैं कुछ कर लूँ, सबको स्क्वायर सैंडविच चाहिए बट टॉप तो मुझे निकालना पड़ेगा ना, जब टॉप किसी को चाहिए ही नहीं तो जितने बच्चे अब बचे वो भूखे रह जाएंगे। दैट मीन्स जितने स्टूडेंट्स रिमेनिंग हैं उनका काउंट रिटर्न कर दो। Similarly for the square case, मान लो कि अगर किसी बच्चे को स्क्वायर सैंडविच चाहिए, राइट, और ये जीरो हो जाए, square sandwich top of the stack है, स्क्वायर सैंडविच रखा हुआ है और बच्चे हैं ही नहीं जिनको स्क्वायर सैंडविच चाहिए, that means I can simply return the remaining students. Otherwise अगर है तो I can simply decrement the count of the students whose preference is the square sandwich and also the remaining students count, ठीक है। इसके बाद लेट्स से इस लूप से I did not return students count, right, then definitely सारे बच्चों को उनका सैंडविच मिल गया, ठीक है, प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग। दैट मीन्स कोई भी बच्चा भूखा नहीं बचा, तो जीरो यहाँ पे हम रिटर्न करें। So this was the whole solution. Now if we talk about the um, time and space complexity, so obviously space complexity you can see is constant, O of 1, and the time complexity you can see is linear because first we are iterating here, n times we are iterating here, and n times we are iterating in sandwich array. So it's big O of n plus big O of n, which is only big O of n. So I hope now the solution is clear.